अचार का नाम सुनते ही अचार को देखते ही मुँह में एकदम पानी आने लगता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए नींबू और हरी मिर्च का एकदम खट्टा तीखा चटपटा अचार की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत इजी है और सालों साल ख़राब नहीं होने वाला है। ये दादी नानी के ज़माने वाली रेसिपी है। तो चलिए बनाते हैं इसको। इसको बनाने के लिए एकदम ताज़े ताज़े पतले छिलके वाले हाफ़ के जी नींबू ले लिए हैं। एकदम ताज़ा है, धो करके इसको पोंछ लिया है। अब इसके किनारे वाले भाग को दोनों साइड का निकाल देना है कट करके। अब इसको चार या आठ भागों में भी काटा जा सकता है, जैसा पीसेस पसंद हो आपको। मैंने इसको चार टुकड़े में काटा है। काटने के बाद ये बीच में जो व्हाइट वाला भाग है ना, इसको भी कट कर देना है। इससे अचार थोड़ा कड़वा हो जाता है। तो इसको कट कर दिया है और अंदर में जो बीज है ना, उसको निकाल देना है। ये अचार सालों साल चलने वाला है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। आप इसको तेल के साथ भी बना सकते हैं या बिना तेल का भी बना सकते हैं, दोनों तरह से ये अच्छा लगता है खाने में। ठीक इसी तरह से नींबू के सारे पीसेस कट कर लेना है। इसमें दो तीन चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी डाल करके ढक के इसको चार दिन ऐसे ही रहने देना है। लेकिन हाँ दोस्तों, याद रखिएगा, हर दिन एक बार इसको चला देना है ताकि नींबू के पीसेस, नमक, हल्दी सब एक बराबर मिक्स हो जाए। चार दिनों के बाद इस तरह का हो जाएगा। नींबू के पीसेस जो होंगे काफ़ी सॉफ्ट हो जाएँगे पहले से। अब फटाफट अचार का मसाला बना लेते हैं। तो दो चम्मच मेथी दाना लिया है। धीमी आंच पर इसको एक दो मिनट अच्छे से भून लेना है। दो मिनट हो चुके हैं, बड़ी अच्छी खुशबू आने लगी है। अब फटाफट इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। अब उसी गरम पैन में एक चम्मच जीरा और एक चम्मच सौंफ डाल देना है। डाल करके धीमी आंच पे इसको भी भून लेना है। धीमी आंच पे दो मिनट हो चुके हैं, ये भी अच्छे से भुन गया है। अब इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं, थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेना है। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसमें दो चम्मच पीला वाला सरसों डाल देना है। आप इसके जगह काला वाला सरसों मतलब राई का भी यूज़ कर सकते हैं। मिक्सी के जार में डाल करके इसको दरदरा पीसना है, ये बहुत ज़रूरी है, बारीक नहीं पीसना है, दरदरा रहना चाहिए। अब इस भुने हुए मसाले को प्लेट में निकाल लेते हैं। इसमें एक बड़ी चम्मच हल्दी पाउडर भी डाल देना है फिर से। एक बड़ी चम्मच इसमें काश्मीरी लाल मिर्च डाला है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। एक चम्मच कलौजी मीन्स मंगरेल डाला है, आधी चम्मच हींग का पाउडर और दो तीन चम्मच सेंधा नमक डाल देना है। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर सेंधा नमक नहीं है तो रेगुलर वाला भी नमक डाल सकते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है।
और ये लीजिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया अचार का मसाला बन के रेडी हो गया है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। अब तेल को भी गर्म कर लेते हैं। तो ढाई सौ एम एल मैंने सरसों का तेल लिया है। आप कोई दूसरा भी तेल ले सकते हैं जो खाते हो। इसको गर्म कर लेना है। सरसों का तेल जब भी लीजिएगा, इतना गर्म करना है कि इसमें से धुआँ निकलने लगे। इसके बाद स्विच को ऑफ कर देना है कि ठंडा हो जाए ये। अब यहाँ पर अचार को चटपटा बनाने के लिए 100 ग्राम एकदम तीखी वाली हरी मिर्च ली है मैंने। इसके डंठल को निकाल देना है और इसको छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर देना है। आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। तो यहाँ पर एक मिर्ची के मैंने दो तीन टुकड़े किए हैं, आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। तो बहुत ही चटपटा ये अचार बनने वाला है फ्रेंड्स। तो ये नींबू चार दिन जो हमने रखा था ना, देख रहे हैं ना, अच्छे से गल गया है, मतलब पहले से सॉफ्ट हो गया है। तो इसका पानी नहीं फेंकना है, पानी इसी में रहने देना है और हरी मिर्ची को भी इसमें डाल देना है। साथ ही साथ मसालों को भी इसमें डाल देना है और सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिला लेना है। सारी चीज़ें अच्छे से मिलाने के बाद इसको डब्बे में भर के बिना तेल का आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही चटपटा लगता है ये। अगर तेल वाला अचार चाहिए तो तेल को एक बार पहले छू के देख लीजिएगा, मतलब ल्यूकवार्म होना चाहिए, बहुत गर्म नहीं होना चाहिए। तेल डाल देना है और मिला लेना अच्छे से। और ये बहुत ही बढ़िया नींबू और हरी मिर्च का एकदम तीखा चटपटा खट्टा अचार बन के रेडी हो गया है। तो देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, कितना टेम्पटिंग लग रहा है, देखते ही खाने का मन कर रहा है। तो आप भी इसको बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ईजी रेसिपी है। आप इसको स्टोर करने का तरीका बताती हूँ। कोई भी कांच का बर्तन ले लेना है। आपको पता ही होगा कि कांच के बर्तन में कभी भी अचार खराब नहीं होता है। तो साफ सूखा बर्तन लेना है, इसमें अचार को रख देना है। अगर ज़रूरत लगे तो तेल को गर्म करके ठंडा करके थोड़ा और डाल दीजिएगा। सारे अचार को भर दिया है, ध्यान रखिएगा बहुत दबा दबा के नहीं भरना है, हल्के हाथों से ही भरना है और साफ सूखे जगह पे रखना है, अंधेरे जगह पे नहीं रखना है। तो ये अचार सालों साल ख़राब नहीं होगा और इसका स्वाद भी बहुत ही अच्छा बना रहेगा। तो आप भी बना के इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी है ये। वीडियो देखने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।